रुकरते हैं पदियश क्योर। गुमार्मी के साथ लगते एक शेतर बड़ू में SIU टीम के दोरा महिला से चिट्टा वो अफीम ब्रामत की है जिला प्लासपुर की SIU टीम मुख्या अरक्षी संजीब कुमार की अग्वाई में गुमार्मी से बड़ी सड़क पर बड़ू में गर्ष्ट कर रहे थे कि बहाँ पर बैटी महिला वो एक व्यक्ति से अचानक पूश्टाच की तो महिला घबरा गई था उसके साथ अन्य व्यक्ति ने जंगल की तरफ चलांग लगा कर भाग गया महिला की जब तलाशी ली गई तो उसके पास से नशीली सामगरी ब्रामत की गई महिला से 3.6-7 ग्राम हिरोईन और 3.52 ग्राम अफीम नशी की 11 गोलिया वर 2900 रुपई ब्रामत किया गया है गुमार्मी थाना पुलिस ने मामला दर्श कर लिया है और आदी की चानविन शुरू कर दी है गुमार्मी के साथ लगते क्षितर बड्डू में S.I.U. टीम के द्वारा महिला से चिटाब अफीम ब्रामत की है जिलाबलासपुर की S.I.U. टीम मुख्य आरक्षी संजीब कुमार की अग्वाई में गुमार्मी से बठी सडक पर बड्डू में गश्ट कर रहे थे कि बहाँ पर बैठी महिला ब एक ब्यक्ती से अचानक पूछ राच की के अनुसार महिला की पहचान चंदरकांता उम्र 27 साल पतनी अनिल कुमार गाउं मुकडाना तहसील जंडुता के रूप में हुई है तथा अन्य ब्यक्ती जो भाग गया है शुशिल कुमार पुत्र, राजिश कुमार गाउं पट्टा के रुप में हुई है महिला से 3.67 ग्राम हिरोईन और 3.52 ग्राम अफिम नर्शे की 11 गोलियां बर 2900 रुपई ब्रामत किया गया है कुमार भी थाना पुलिस ने मामला दर्श कर लिया है तथा आगे की चानबीन कर रही है थाना प्रभारी ने मामले की पुष्टी करते हुए कहा कि एक महिला को निशीले पदार्तों के साथ गिरफतार किया गया है तथा मामले की गहन चानबीन की जा रही है इस अंदर में थाना पर अभियोग संख्या अभियोग जर्ज किया जा चुका है जिसकी तफिश अमल में लाई जा रही है और वर्तमान में यह माल कहां से आया इसकी पता जो ही पता जो ही करके अगरिम कारवाई अमल में लाई है